ओम शांति। सुनते हैं सिक्सटीन्थ मई सेवेंटी सेवन के अव्यक्त बाप दादा के मधुर महावाक्य। आज की Avyakt Vani का टाइटल है, माया के वार का सामना करने के लिए दो शक्तियों की आवश्यकता है। तो वो कौन सी? अब फिर बाबा ने आज इस मुरली में क्या बताया? बाबा ने कहा, कौन से नशे में त्याग भी त्याग नहीं लगता, साथ साथ माया के अनेक वारों का सामना करने के लिए किन दो बातों की कमी है? तो अब सुनते हैं 16 मई 70 की मुरली। माया के वार का सामना करने के लिए दो शक्तियों की आवश्यकता है। मास्टर नॉलेजफुल, सदा सक्सेसफुल, सदा हर्षित बनाने वाले अव्यक्त बाप दादा, मंजिल के समीप पहुंची हुई आत्माओं प्रति बाबा बोले, बाप दादा सभी बच्चों के पुरुषार्थ की रफ्तार की रिजल्ट देख रहे थे। पुरुषार्थ की रफ्तार की रिजल्ट, नए अथवा पुराने बच्चों की पुरुषार्थ की रफ्तार देखते हुए बाप को बच्चों पर अति स्नेह भी हुआ और साथ साथ रहम भी हुआ। स्नेह क्यों हुआ? देखा कि छोटे बड़े परिचय मिलते, परिचय के साथ अपने यथाशक्ति प्राप्ति के आधार पर पास्ट लाइफ और वर्तमान ब्राह्मण लाइफ दोनों में महान अंतर अनुभव करते, भटकते हुए का सहारा दिखाई देते हुए, निश्चय बुद्धि बंद, एक दो के सहयोग से, एक दो के अनुभव के आधार से मंजिल की ओर चल रहे हैं। हम्म, बाबा ने कहा मंजिल की ओर चल रहे हैं। खुशी, शक्ति, शांति व सुख की अनुभूति में कोई लोक लाज की परवाह न करते हुए अलौकिक जीवन का अनुभव कदम को आगे बढ़ाता जा रहा है। प्राप्ति के आगे कुछ छोड़ रहे हैं व त्याग कर रहे हैं, कोई सुधबुध नहीं रहती। बाप मिला, सब कुछ मिला। उस खुमारी व नशे में त्याग भी त्याग नहीं लगता। याद और सेवा में तन मन धन से लग गए। पहला नशा, पहली खुशी, पहला उमंग उत्साह, न्यारा और अति प्यारा अनुभव किया।
ये त्याग और आदि काल का नशा त्रिकालदर्शी मास्टर ज्ञान सागर मास्टर सर्वशक्तिवान की स्थिति का पहला जोश जिसमें कुछ भी होश नहीं, पुरानी दुनिया का सब कुछ तुच्छ अनुभव हुआ, असार अनुभव हुआ। ऐसी हरेक की पहली स्टेज देखते हुए अति स्नेह हुआ कि हरेक ने बाप के प्रति कितना त्याग और लगन से आगे बढ़ने का पुरुषार्थ किया है। ऐसे त्याग मूर्त, ज्ञान मूर्त, निश्चय बुद्धि बच्चों के ऊपर बाप दादा भी अपने सर्व संपत्ति सहित कुर्बान हुए हैं। जैसे बच्चों ने संकल्प किया, क्या बाबा हम आपके हैं, वैसे बाप भी रिटर्न में यही कहते हैं कि जो बाप का सो आपका। ऐसे अधिकारी भी बने, लेकिन आगे क्या होता है? चलते चलते जब महावीर अर्थात रूहानी योद्धा बन माया को चैलेंज करते हैं, विजयी बनने का अधिकार भी समझते हैं, लेकिन माया के अनेक प्रकार के वार को सामना करने के लिए दो बातों की कमी हो जाती है। वह दो बातें कौन सी हैं? एक सामना करने की शक्ति की कमी और दूसरा परखने और निर्णय करने की शक्ति की कमी। इन कमियों के कारण माया के अनेक प्रकार के वार से कब हार खाते तो कब जीत होने से, कब जोश तो कब होश में आ जाते। सामना करने की शक्ति ना होने के कारण बाप को सदा साथी बनाना नहीं आता है, साथ लेने का तरीका नहीं आता है। सहज तरीका है अधिकारीपन की स्थिति। इसलिए कमजोर देखते हुए माया अपना वार कर देती है और परखने की शक्ति ना होने के कारण बुद्धि की एकाग्रता नहीं है। व्यर्थ संकल्प व अशुद्ध संकल्पों की हलचल है। एक में सर्व रस लेने की एक रस स्थिति नहीं है। अनेक रस में बुद्धि और स्थिति डगमग होती रहती है।
इस कारण परखने की शक्ति कम हो जाती है और ना परखने के कारण माया अपना ग्राहक बना देती है। ये माया है, ये भी, ये भी पहचान नहीं सकते, ये रॉन्ग है, ये भी जान नहीं सकते। हाँ, परखने की शक्ति नहीं है ना। और ही माया के ग्राहक अथवा माया के साथी बन बाप को व निमित्त बनी हुई आत्माओं को भी अपनी समझदारी पेश करते हैं कि यह तो होता ही है, जब तक संपूर्ण बने तब तक यह बातें तो होंगी। ऐसे कई प्रकार के विचित्र पॉइंट्स माया के तरफ से वकील बनकर बाप के सामने व निमित्त बने हुए के सामने रखते हैं, क्योंकि माया के साथी बनने के कारण अपोजिशन पार्टी के बन जाते हैं, माया जीत बनने के पोजीशन छोड़ देते हैं, कारण परखने की शक्ति कम है। ऐसे वंडरफुल और रमणीक केस बाप दादा के सामने बहुत आते हैं। पॉइंट्स भी बड़ी अच्छी अच्छी होती है, इन्वेंशन भी बहुत नई नई करते हैं, क्योंकि बैकबोन माया होती है। जब बच्चे की ऐसी स्थिति देखते हैं तो रहम आता है। बाप सिखाते हैं और बच्चे छोटी सी गलती के कारण क्या करते रहते हैं। छोटी सी गलती है श्रीमत में मनमत मिक्स करना। उसका आधार क्या है? अलबेलापन और आलस्य, अनेक प्रकार के माया के आकर्षण के पीछे आकर्षित होना। इसलिए जो पहला उमंग और उत्साह अनुभव करते हैं वह चलते चलते माया जीत बनने की संपूर्ण शक्ति न होने के कारण कोई पुरुषार्थहीन हो जाते हैं। क्या करें, कब तक न करें, कब तक करें, यह तो पता ही नहीं था। ऐसे व्यर्थ संकल्पों के चक्कर में आ जाते हैं। लेकिन यह सब बातें साइड सीन अर्थात रास्ते के नज़ारे हैं, मंजिल नहीं है। इनको पार करना है, ना कि मंजिल समझकर यहाँ ही रुक जाना है। लेकिन कई बच्चे इसको ही अपनी ही मंजिल अर्थात मेरा पार्टी यह है, वह तकदीर ही यह है, ऐसे रास्ते के नज़ारे को ही मंजिल समझ वास्तविक मंजिल से दूर हो जाते हैं। लेकिन ऊंची मंजिल पर पहुंचने से पहले आंधी तूफान लगते हैं। स्टीमर को उस पार जाने के लिए बीच भंवर में क्रॉस करना ही पड़ता है। इसलिए जल्दी में घबराओ मत, थको मत, रुको मत, भगवान को साथ बनाओ तो हर मुश्किल सहज हो जाएगी।
हिम्मतवान बनो तो मदद मिल ही जाएगी। सी फादर करो, फॉलो फादर करो तो सदा सहज उमंग उत्साह जीवन में अनुभव करेंगे। रास्ते चलते कोई व्यक्ति व वैभव को आधार नहीं बनाओ। जो आधार ही स्वयं विनाशी है वह अविनाशी प्राप्ति क्या करा सकता। एक बल एक भरोसा, इस पाठ को सदा पक्का रखो। हम्म, किसी और को आधार नहीं तो बीच भंवर से सहज निकल जाए और मंजिल को सदा समीप अनुभव करेंगे। सुना, यह थी पुरुषार्थियों की रिजल्ट। मेजोरिटी बीच भंवर में उलझ रहे हैं, लेकिन बाप कहते हैं सब बातें अपनी मंजिल में आगे बढ़ने की गुड साइन समझो। जैसे विनाश को गुड साइन कल्याणकारी कहते हो ना, ये परीक्षाएँ भी परिपक्व करने का आधार है। मार्ग क्रॉस पर आगे बढ़ रहे हैं, ये निशानियाँ हैं। इस सब बातों को देखते हुए घबराओ मत। सदा यही एक संकल्प रखो कि अब मंजिल पर पहुँचे कि पहुँचे। समझा? जैसे बिजली की हलचल पसंद नहीं आती है, एकरस स्थिति पसंद आती है, ऐसे बाप को भी बच्चों की एकरस स्थिति पसंद आती है। यह प्रकृति खेल करती है, लेकिन ऐसा खेल नहीं करना। सदा अचल अटल अडोल रहना है। ऐसे मास्टर नॉलेजफुल, सदा सक्सेसफुल, सदा हर्षित रहने वाले, माया के सर्व आकर्षण से परे रहने वाले, मंजिल के समीप पहुँची हुई आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। अच्छा, ये थी आज की प्यारे बाबा की मुरली। कितने सुंदर प्यारे बाबा ने बातें बताई। पहला नशा, हम्म, त्याग त्याग भी नहीं लगा और बाबा के आगे सब कुछ सब कुछ भूल गए, सब छोड़ दिया। और बाबा ने कहा बस यही एक जो तुम बच्चों को कोशिश करनी है कि तुम्हें कभी भी माया की तरफ से वकील नहीं बनना है। हाँ, और फिर बाबा ने जो विशेष कहा कि बच्चों को पुरुषार्थ श्रेष्ठ करके कभी भी श्रीमत में मनमत मिक्स ना हो, यही जो गलती है ना, ये कभी नहीं करनी है। और बाबा को सदा साथी बनाना है। अच्छा, ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।